प्रॉब्लम से सल्यूशन ता, आस्कृता, नो यूर फेट पूरी एक प्रक्रिया होती है, नाम करण की, नाम करण संसकार की, और उस नाम करण संसकार में विशेश गणनाएं करके, विशेश कैलकुलेशन करके, व्यक्ती के संसकारों को समझ करके उसका नाम निकाला जाता है, इसलिए सामान्यतह नाम गलत या सही नहीं होता, अगर ना का प्रभाव नकारात्मक संसकार व्यक्त करता है तो संसकारों को बेहतर करने की जरूरत है जैसे मान लिया किसी व्यक्ति का नाम ऐसा है जिससे थोड़ी निगेटिविटी फील हो रही है तो आप अपने संसकारों को बेहतर करिए साथी साथ नकारात्मक संसकार वाले नाम को बदल देना चाहिए अगर कोई नाम ऐसा है जिससे सामानने तह कोई निगेटिव बात सामने आ रही है कोई नकारात्मक बात सामने आ रही है तो ऐसे नकारात्मक संस्कारों वाले नाम को आपको बदल देना चाहिए इस आड को स्किप करना तो बहुत मुश्किल है पर लाइफ की प्रॉब्लम्स का सल्यूशन ढूणना आसान प्रॉब्लम्स से सल्यूशन तर अल्टर तर नो यॉर फेट अगर नाम का प्रभाव सकारात्मक है तो अपने संस्कारों को बदल करके नाम के हिसाब से पॉजिटिव कर लीजिए आपका नाम रखा गया है राम और आपके अंदर संस्कार जैसी कोई चीज नहीं है मर्यादा जैसी कोई चीज नहीं है तो इस नाम का लाभाब को नहीं होगा तो जिस तरह का आपका नाम है उस तरह के अपने स्वभाव को बनाईए अपने चरित्र को बनाईए तो आपके लिए अच्छा होगा अगर आप अपने नाम के हिसाब से अपना स्वभाव रखते हैं पॉजिटिव नाम के हिसाब से क्योंकि निगेटिव नाम तो रखना ही नहीं है अगर आप पॉजिटिव नाम के हिसाब से अपना स्वभाव रखते हैं तो इसके बहुत अच्छे बेहतरीन परिडाम आपको मिल सकते हैं अगर आपका स्वभाव नाम से उल्टा होगा तो जीवन में संगर्श की मात्रा बढ़ जाएगी आपका नाम है कोमल और स्वभाव है कठोर चीख चिला करके बात करते हैं तो बुरा हो सकता है क्योंकि आप अपने नाम के विपरीत दिशा में जा रहे हैं जहां पर आपका भाग्य आपका साथ नहीं देगा तो जिस एक तो नाम अच्छा रखिए और जिस तरह का अच्छा नाम रखते हैं उस तरह का अच्छा बनने का प्रयास करिए